पिछले साल सितम्मर के महीने में पूरे देश में PFI के ठिकानों पर रेड हुई थी और उसमें सैकडो लोगों की गिरफतारी हुई थी जिसके बाद NIA ने इस मामले की जान समहा ली थी और NIA के हाथ में ऐसे सबूत लगे और उन्होंने केंद सरकार को रिकमेंड किया जिसके दो फ्लोर्स को KZ बिल्डिंग है ये कोंडवा इलाके में और इसके चौथे और पाचवे मंजिले पर इस वक्त मैं चौथे मंजिले के गेट पर खड़ा हूँ जिसे फिलहाल बंद किया गया है जिसे फिलहाल सील किया गया है इस इमारत में और भी स्कूल्स चलते हैं ये जो इमारत है वो तरीके से एजुकेशनल हाँ था पहले मंजिले पर उर्दू मीडे में स्कूल चलता है दूसरे और तीसरे मंजिले पर इंग्लिस मीडे में स्कूल चलता है तो जो लोग यहां पर इस बिल्डिंग में रहे हैं जिनका तालूक इस बिल्डिंग से है और और पाच्वे फ्लोर की बात हो रही है, कौन था इसमें, कौन रहता था आपके दुकान पेहन तो आना जाना लगा रहा था, हाँ आना जाना लगा था, लेकिन उपर से मेरा कोई तालूक नहीं था, कंटिक नहीं था मेरा, समर्मन मगरा लेने लोग आते थे, और बाकि इसके मेरा कुछ तालब ने था इतना ही हमको मालुम था हाँ बाकी उनसे हमारा कोई concern नहीं हमारा जो भी है school arts में हम आते थे school arts में चले जाते थे कभी कुछ पता ही नहीं क्योंकि मैं तो already chairman हो मेरा जब कोई document ली काम होता था school को related तब आता था मैं मुझे कुछ पता ही नहीं पोन आ रहा किसके लिए दिये क्यों दिये कुछ पता नहीं तो ground floor पे और first floor पे जो है वो उर्दू school है तो यह first floor था अब हम मैं आपको ground floor पे लेके चलता हूं तो जो यहां इस building में अलग-अलग schools चला रहे हैं लोग या फिर building के बाहर building में जिनका दुकान है उन्हें बहुत जादा जानकारी जो है वो नहीं थी कि PFI का यहां पे दफ्तर चल रहा हूं यह ground floor है यहां पे भी यह school आपको देख रहे हैं वो उर्दू school जो है वो यहां पर चलाया जा रहा है चलाया जाता था तो कुल मिलाकर आप मैं आपको नाम दिखा दूँ कि इस building का नाम क्या है के जेड उर्दू हाई स्कूल यहां पे है अलमा सिब्ली अमानी उर्दू प्राइमरी स्कूल है तो यहां पे पूरे इमारत में schools थे और dignity education foundation जिसने चौथा और पांचवा फ्लोर जो है वो लिया था किराये पे नाइए ने जब सतंबर के महीने में रेड की उन्हें पोख्ता जानकारी मिली थी कि यहां से यहां पर PFI का दफ्तर जो है वो चलाया जा रहा है जिसके बाद नाइए ने रेड कि मैं आपको बाहर से भी तस्वीरे जो है वो दिखाने की कोशिश करता हूं इस इलाके को समझाने की कोशिश करता हूं यहां पे स चौथे और पाच्वे मंजिल को जो है वो फिलहाल जो है वो अटैच किया है सील किया है बताया गया कि वहां पर PFI का दफ्तर चलता था यहां पर मुसलिम विवाओं को भढ़काया जाता था हिंदू नेताओं के खिलाफ भढ़काया जाता था हिंदू और्गनाइशन से ख की जाते थी अखंड़ता को तोड़ने की देश को तोड़ने की कुश्य जो है वो यहां से की जाती तो फिलाल नाइए ने इस बिल्डिंग को अटैज कर लिया है चौथे और पाच्वे मंजिले को और यहां पर अब इसे लीजा उट करने की और या फिर इसे बेचने की इजा इस बिल्डिंग के मालिक को फिलाल नहीं है जब तक इनाइए की जाज पूरी नहीं हो जाती कैमरामेन सागर खाले के साथ राजेश हुमर इंडिया टीवी पूरे क्राइम की खबरों से अपडेटिट रहने के लिए इंडिया टीवी क्राइम अलर्ट चैनल यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबाना न भूले साथधान रहें सुरक्षित रहें देखते रहें इंडिया टीवी क्राइम अलर्ट